बिस्मिल्लारामाने रहीम, अस्सालाम अलेकूं, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल देली कतरका देली कतरका में आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दियों की एक शांदार वेजरेबल डिश गाजर मेथी तो चलिए बनाने स्टार्ट करते हैं गाजर मेथी बनाने के लिए हमने एक पाउ मेथी लेके उसे तोड लिया है तोडने के बाद बहुत अच्छे से वाश कर लिया है वाश करने के बाद हमने इसको बारिक बारिक काट लिया है ये देखिए इस तरह से हमने बारिक बारिक काटा है एक किलो गाजर ले लिया है, गाजर को भी बहुत अच्छे से वाश गया और उसके बाद काट लिया है 6-7 लहसन के जवए लिये है, उनको finally chop कर लिया है 7 दर्मियाने साइस के टामाटर लेके उनको बारिक बारिक काट लिया है क्योंकि काजर में थोड़े ज़्यादा ही टेमाटर जाते है वन टीस्पून हल्दी का ले लिया है वन ही टीस्पून नमक का ले लिया है हाफ टीस्पून पिर्सी हुई मिर्चो का लिया है हाफ टीस्पून कुटी हुई मिर्चो का लिया है ओईल ले लेंगे हाफ कप के हिसाब से पतीली में ऑईल डालेंगे और ऑईल को हलका सा गरम कर देंगे अब हम इसमें लेसन डालेंगे और लेसन को बिल्कुल लैट सा गोल्डन सा कलर देना है बस इतना ही गोल्डन कलर हमें चाहिए अब हम इसमें मेथी डालेंगे मेथी को अच्छे से ऑईल के अंदर भूनेंगे ऑईल में मेथी का बहुत यमी सा डेस्स आ जाता है अब हम इसमें टामाटर भी एट कर देंगे और बागी के मसाले भी एट कर देंगे मसाले डालके अच्छे से हम भून लेंगे अब इसको ढगना ढगके टमाटर गलने के लिए छोड़ देंगे टमाटर हमारे गल गये हैं और मसाला भी काफी हद तक भून रहा है अब हम इसको अच्छे से भूनेंगे अब हम इसमें गाजर भी एट कर देंगे गाजर को अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स कर लेंगे गाजर बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है अब हम इसे ढगना ढगके पकाएंगे आज यह चेक करते हैं हमारी काजर मेठी एकदम डेड़ी हो गई है अब हम इसे डिशाउट करेंगे आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अलाहाफीस